हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे नमकीन daliya. ये बहुत पौष्टिक होता है, हेल्दी होता है। इसमें हम डालेंगे आलू, बीन्स, हरी मिर्च, प्याज। इसमें हम डालेंगे फली दाना, मूंगफली दाना बोलते हैं ना इसको, हाँ, टमाटर भी डालेंगे और हम डालेंगे इसमें मटर भी डाल सकते हैं। और इसमें से आप जो वेजीज नहीं खाते हैं उसको स्किप भी कर सकते हैं और जो डाल जिनको पसंद करते हैं वो डाल भी सकते हैं, ऐड भी कर सकते हैं। ये हमने लिया है daliya. इस daliya को मैंने पानी में बॉईल कर लिया है, सिंपल पानी में भून के बॉईल किया हुआ है। अब इसमें हमने कढ़ाई ली है, कढ़ाई में हमने तेल डाल दिया। ज़्यादा तेल नहीं डालेंगे, सिर्फ एक चम्मच तेल डालना है हम लोगों को। फिर तेल थोड़ा सा गर्म हो जाएगा, अच्छे से थोड़ा सा गर्म हो जाएगा। फिर हम इसमें डालेंगे राई। इसमें राई डालेंगे हम लोग और राई को अच्छे से चटकने देंगे, क्योंकि थोड़ा चटक जाती है ना तो उससे फ्लेवर अच्छा आ जाता है। और daliya में जो राई का जो फ्लेवर होता है ना वो बहुत ज़्यादा अच्छा टेस्टी, बिल्कुल पोहे जैसा लगने लगता है daliya. आप इसको खाएंगे ना तो आपको पोहे का भी टेस्ट आएगा साथ में। फिर हम इसमें हम लोग फिर से डाल देंगे, क्या बोलते हैं, ये प्याज डाल दिया हमने, मिर्ची डाल दी है। इसको अच्छे से फ्राई करेंगे, इसको बिल्कुल अच्छे से फ्राई कर लेंगे जिसमें है ना इसका कच्चापन बिल्कुल निकल जाए, क्योंकि ये जो कच्ची कच्ची रहेगी ना तो फिर daliya का टेस्ट अच्छा नहीं आता है। ये अच्छे से फ्राई करा है हम लोगों ने। और फिर है ना इसमें थोड़ा सा नमक भी डाल देंगे, क्योंकि नमक ऐड करने से क्या होता है कि हमारी जो प्याज होती है ना वो बहुत जल्दी से भुन जाती है। अगर हम नमक ऐड नहीं करेंगे ना तो प्याज भुनने में काफ़ी टाइम लग जाता है। ये सुनहरी लाल हो गई है, ऐसा ही सुनहरा रखना है, इससे ज़्यादा नहीं, नहीं तो फिर जल जाएगी, फिर वो जला हुआ टेस्ट आना है daliya में। देखिए बिल्कुल अच्छे से हो गया। अब इसमें हम फिर इसके बाद मूंगफली दाना डाल देंगे, क्योंकि सबसे पहले मूंगफली दाना ही डालेंगे। थोड़ा रोस्ट हो जाएगा वो अच्छे से, फ्राई हो जाएगा उसी तेल में। आप ये सोचिए, आप में इसमें ज़्यादा तेल भी नहीं डालना है, एक्स्ट्रा में तेल भी नहीं लगेगा और इसी में सारी वेजीज जितनी भी हैं वो बढ़िया से फ्राई हो जाएंगी और इसी में, इसी तेल से आपका बढ़िया से daliya भी बन जाएगा। आलू भी डाल दिया हम लोगों ने इसमें, छोटे-छोटे पीसेस करके आलू कटे हुए थे, वही आलू डाले हमने। ये बीन्स भी डाल दिए हमने इसमें। आप इसमें चाहे तो क्या बोलते हैं मटर भी डाल सकते हैं, गाजर भी डाल सकते हैं। अभी गाजर नहीं था मेरे पास इसलिए मैंने नहीं डाला, वरना मैं इसमें गाजर भी डालती हूँ, मटर भी डालती हूँ। <coughs> ये देखिए हल्का सुनहरा हो गया है, बहुत अच्छा। इसके बाद हम टमाटर डालेंगे। टमाटर हमेशा जो भी वेजीज होती हैं इसके बाद डाला जाता है, क्योंकि अगर हम टमाटर पहले डाल देंगे ना तो आप ये समझिए कि जो हमारी वेजीज है ना वो पकेंगी नहीं और बहुत टाइम लेंगी। और इस जब टमाटर हम बाद में डालते हैं ना तो उससे टमाटर बहुत जल्दी गल जाता है और वेजीज में टेस्ट भी बहुत अच्छा आता है। इसमें फिर हम थोड़ा सा हल्दी, धनिया और थोड़ा सा लाल मिर्च डाल देंगे, क्योंकि हम लोग थोड़ा सा लाल मिर्च कम पसंद करते हैं, मिर्ची नहीं खाते हैं और बच्चे भी रहते हैं, इसलिए। आप अगर तीखा ज़्यादा पसंद करते हैं तो उसमें मिर्ची डाल सकते हैं और ज़्यादा मिर्ची डाल सकते हैं इसमें। मैंने इसमें वैसे हरी मिर्च भी डाली हुई है। अब इसको अच्छे से फ्राई करेंगे हम लोग, ताकि सारा जो मसाला है ना वो वेजी सब्जियों में लग जाए अच्छे से। अब ये देखिए बढ़िया सा धुआँ उठ रहा है बिल्कुल। थोड़ा सा हमने पानी भी डाल दिया, क्योंकि पानी इसलिए डाला है जो मसाला है ना वो बिल्कुल सूखा सूखा नहीं रह जाए, ये बिल्कुल ग्रेवी टाइप का बन जाए। अब इसमें हमने daliya डाल दिया, जो बॉईल किया हुआ daliya रखा हुआ था हमने, इसलिए वो ही डालना है इसमें। अच्छे से डालेंगे, फिर इसको मिलाएंगे, क्योंकि हाँ मिलाने से ना ये बिल्कुल खिला खिला बन जाएगा और ये बिल्कुल है ना जैसे बिल्कुल खुला खिला खिला daliya बन जाएगा बिल्कुल। देखिए कितना अच्छा खिला दिख रहा है ना, बिल्कुल एक एक दाना दिख रहा है daliya में से। इसका टेस्ट बहुत अच्छा लगता है खाने में, ये बहुत टेस्टी है, बढ़िया सा बिल्कुल। हाँ, इसको बस है ना पाँच मिनट में, पाँच दस मिनट में बन जाना है इसको। और बस इसको सर्व कीजिए, निकालिए। मैंने हरी मिर्च भी रख दिया था, फ्राई किया हुआ रखा हुआ था, इससे खाइए। आप इसमें सॉस ले सकते हैं, चटनी से खा सकते हैं, सिंपल ऐसे भी खाइए, बहुत टेस्टी लगता है। पोहे से भी टेस्टी लगता है, पोहे जैसा भी फ्लेवर आता है ये। इसमें सारा कुछ डला हुआ है और इसको चाहे तो आप नमकीन भी डाल सकते हैं ऊपर से, थोड़ा सा नमकीन भुजिया होता है ना, ये सब। मैं तो इसको प्लेन ही ले लिया है अभी। और मेरे चैनल को देखने के लिए thank you. मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिएगा। मैं और भी इससे भी अच्छी अच्छी रेसिपीज़ आपको दिखाऊंगी। ये देखिए कितनी अच्छी मूंगफली डाला दिख रहा है पास से, खिला खिला बिल्कुल मन कर जाता है ऐसी चीज़ें खाने के लिए। आप भी जाइए अपने किचन में, तुरंत बनाइए, बहुत हेल्दी रेसिपी है और टेस्टी भी बहुत ज़्यादा है। Thank you so much.